फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजे हेल्थ मेनिफिट्स और डियाइवाई रेसिपीज बाइ सुनाली को बेल आइकन को प्रेस कीजे मेरे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए फ्रेंड्स आज हम जानेंगे एक ऐसे जूस के बारे में जिससे आप पांच दिनों में अपने मुटापे को अलविदा कह सकते हैं और अपनी किड्नी की सफाई कर सकते हैं दोस्तों कोई भी मोटा दिखना पसंद नहीं करता जब कोई आपको मोटा कहता है तो ये बहुत ही शर्मिंदगी वाली बात हो जाती है आपको खुद पर गुस्ता आने लगता है और आप जल से जल मुटापे से चुटकारा पाना चाहते हैं पर कई बार सब कुछ ट्राइ करने के बाद भी कोई फर्क नहीं पड़ता तो आप निराश हो जाते हैं आपकी इस निराशा को दूर करने के लिए आज में आपके लिए लेकर आई हूँ एक चमतकारी उपाए जो की बहुत ही आसान है ये चमतकारी ट्रिंक आपके पेट में जमाफ वैट और सूजन को कम करने में मदद करता है और आपकी किड्नी की भी सफाई करेगा इसको बनाने में 3 मिनट से भी कम समय लगता है तो अब भारी भरकम व्यायाम को छोड़ कर मोटापी से छुटकारा पाएं इस प्राकरतिक तरीके से इसके लिए आपको सामगरी चाहिए होगी थोड़ा सा ताजा हरा धनिया एक बड़ा नीभू और आधा कप पानी अब इसे तयार करने की विधी जान लीजे एक बरतन में आपको नीभू का जूस निकाल लेना है उसमें थोड़ा सा बारी कटा हुआ धनिया डालें और आधा कप पानी डालकर मिक्सर में अच्छी तरह से मिक्स कर लें यानि अच्छे से ब्लेंड कर लें और आपकी चमतकारी ड्रिंक तयार है ये कैसे काम करता है अब वो जान लेते हैं धनिया में शक्तिशाली एंटि आक्सिडेंट्स पाय जाते हैं ये शरीर में सेल्स को पुनर जीवित करता है और गुर्दों को सही तरीके से कारे करने में मदद करता है धनिया में बहुत से खनिश पदार्थ होते हैं जिनसे गुर्दे मजबूत होते हैं विशैले तत्मों का निकास होता है और गुर्दों में से चर्बी कम करता है ये उच्च रक्त चाप को कम करता है और किडनी की सेहत में सुधार लाता है नीबू में भरपूर मात्रा में विटामिन C और B होते हैं जो कि हमारी सेहत और शरीर और गुर्दों की सफाई के लिए बहुत महतपूर होते हैं नीबू में सोडियम की मातरा कम होती है और पुटेशियम की मातरा ज्यादा होती है जो कि किड्नी के लिए एक बहुत ही अच्छी बात है इस नुस्के का रहसे ये दोनों सामगरियों का मिश्रण हैं ये दोनों मिलकर एक ऐसा ताकतवर मिश्रण बनाते हैं जो शरीर से विशाक्त पधारतों को निकाल कर पाचन शक्ती को बढ़ाने में मदद करता है जिससे मुटापा कम होता है और किड्नी भी तंदरुस रहती है अब जान लेते हैं इसे इस्तिमाल करने का तरीका इस ड्रिंग को पाच दिनों तक सुभह खाली पेट लीजिये और फिर दस दिन के अंतराल पर फिर से पाच दिन इस्तिमाल कर सकते हैं जब तक आपको मन्चाहे नतीजे ना मिल जाए वैसे तो आपको शुरू के पाच दि लगती है तो आपको घबराने की जरुवत बिल्कुल भी नहीं है अब आप आसान तरीके से मुटापे से छुटकारा पा सकते हैं तो दोस्तों उमीद है ये वीडियो आपके लिए helpful होगा और आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को से पहले पहुँचें जल्दी ही मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए stay healthy, bye, take care and thank you for watch मेरे और भी बनाए हुए वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर दिये वीडियो को क्लिक कीजे आप वीडियो तक पहुँच जाएंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मज़े support कीजिए, thank you